ये दिखे इसको मैं दबा दिया दिखे कितना केजी से प्रेशर आ रहा है आपे नमस्कार दोस्तों मैं सोनू और आप देख रहे हैं मेरे अटुब चैनल टेकनिकल सोनू टेक दोस्तों आज मैं आपको wall mounting plus tank का cover plate लगाना सिखाऊँगा यहाँ पे दिखे दोस्तों यहाँ पे WC लगा हुआ है और यहाँ पे दिखे हिंदवेर का wall mounting plus tank लगा हुआ है तो इसका cover plate कैसे fit करते हैं इसमें label कैसे sit करते हैं कम्प्लीट जानकारी के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहे हैं शुरू से लाज तक और चैनल पर पहली बार आया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे इस तरह की टेक्निकल जानकारी पाने के लिए इलेक्टिकल का और पलंबिंग का पलंबिंग की जानकार दोस्तों मेरे नए चैनल सोनू आटोमेशन टक्नालोजी वाले पर मिलेगा अधिक जानकारी के ल दोस्तों आप लोग मुझे मेरे फेस्बूक पेज और इस्टाग्राम पर खालोग कर लिजे दोनों का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्यूशन में मिलेगा जब रहेगा को टाइब करना उसका रिपलाई करूंगा मैं तो दोस्तों कबर प्लेट का इसे करते हैं चलिए मैं सिखा देता हूं यह दिखिए यह जो कबर प्लेट है इस तरह से बाहर निकल जाएगा यह अभी लगेगा इन आपको एक्स्प्रेंट करने के लिए इधर मैं यह दिखे खोल दिया उसके बाद यह दिखी कनेक्शन पाइप दिख रहा है और अभी यहां पर सप्लाई चालू है लेकिन इसके अंदर सप्लाई चालू करने से पहले सबसे पहले यह कनेक्शन पाइप को खोल के पानी को वाहर गिराना है क्योंकि इसके अंदर जो है करने के लिए यहां से गर पानी बंद कर देंगे तो पानी copper में नहीं आएगा और अघगोल आफि यह सबस्ञद के लिए क्रकाम कर दो throughout the और यह पानी निकल रहा है हलका सा कचड़ा भी निकल गया यह दिखिए इस तरह से पानी को बाहर गिरा देना है पहले कचड़ा अगर जो भी होगा सब निकल जाएगा देखिए निकल गया इसको भी वापस में बंद करता हूं यह दिखिए इसको में बंद कर दिया और यह दिखिए जो है दोस्तों इसमें लेबल सिट करने वाला होता है कनिक्सन पाइप यही पी लगेगा और यह बाहर भी निकल जाता है अगर आपको साब सफाई कुछ भी करना हो यह दिखिए यह निकल गया इसका जो और पाट है दो इधर से पानी उपर से भरता हुआ आएगा तो ये इस तरह से उपर आएगा ये देखिए यहां से पानी आएगा तो ये उपर आएगा और जब इस तरह से ये उपर होगा तो इसके अंदर एक ब्लैक क्लर का वासर होता है यह देखे निकाल दिया और यह जो चीज दिख रहा है दोस्तों यहाँ पर दिखे यह एक black color का वासर दिख रहा है तो जब पानी इस तरह से भरता हुआ उपर आएगा यहाँ पर पुस करेगा तो air मिलना बंद होगा और यहाँ से पानी जो जा रहा है वो नीचे नहीं जाएगा पानी खाली होगा फिर यह नीचे आएगा उसके बाब फिर पानी यहाँ पर गिरनी लगेगा और इसका लेबल अगर आपको कम ज़्यादा करना है तो फिर इसको घुमाएंगे इस तरह से लेबल कम ज़्यादा होगा अगर अभी इस तरह से मैं कर रहा हूँ तो label इसका कम हो रहा है जितना ही tight करेंगे तो पानी जो है दोस्तो उतना ही ज़्यादा भरेगा अभी इस condition में पानी कम भरेगा और इसका label दोस्तों दीखे यहाँ पर set करने वाला दिया हुआ है अभी इसको मैं 10 लिटर पर रखा हूँ और maximum यहाँ पर 14 लिटर तक दिया हुआ है अभी 10 लिटर जब भर जाएगा तो यह बंद हो जाएगा अभी इसको यहाँ पर इस तरह से लगा देंगे और connection pipe को भी यहाँ पर बाहर ही मैं लगा लेता हूँ अंदर टाइट करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है फुल टाइट करेंगे यह देखे इसको मैं इस तरह से टाइट कर रहा हूँ connection pipe अब देखे पूरा टाइट हो गया है अब इसको इस तरह से यहाँ पर लॉक में फसा के टाइट कर देंगे एक लॉक देखे वहाँ होता है और एक यहाँ पर होता है अब ये इस तरह से लग गया है अब दोस्तों इसका जो पार्ट है बाहरी वाला उसको यहाँ पर फिट करेंगे तो फिट करने से पहले सबसे पहले ये मुझे कट करना होगा टाइल्स की लेबल तक अभी दिखिए ये पौना इंच बाहर है तो अभी टाइल्स की लेबल तक इसको मैं कट करूँगा ये सिस्टन का जो आउटर प्लेट है दोस्तों वो यहाँ पे है ये दिखिए यहाँ पे एक जो बोल्ट है दोस्तों वो कबर प्लेट को टाइट करने वाला है और एक जो है दोस्तों वो यहाँ पर लगेगा फलस करने के लिए और जो cover plate है वो इसके अंदर है यहाँ पर यह दिखिए यह हिंद्रवर का फलस टेंक है यहाँ पर दिखिए एक छोटा बटन दिया हुआ है और एक बड़ा बटन दिया है तो यह half plus होता है और यह जो बड़ से पुस्क करेंगे देखिए पुस्किया और यह नीचे वाला इधर छोड़ दिया ठीक है यह फिर से दिखा रहा हूँ अभी दिखिए यह लॉक है इसको इस तरह से पुस्क करेंगे देखिए निकल गया इस तरह से लगेगा यह अभी देखिए यह निकल गया ठीक है अब अब देखिए दोस्तों इसको दुबारा में कट कर दिया हूँ और अब इसको में लगा रहा हूँ यह दिखे पूरी तरह से चारो तरप सी यह चिपक जा रहा है अब यह इस तरह से लगेगा अभी सबसे पहले इसको निकाल दूँगा मैं निकालने के बाद यहां पर सप्ला आप कर दिया मैं पानिगिर लेकिन अभी कनेक्शन पाइप इसका लूज है तो उसको में भी टाइट कर लेता हूँ पहले और अब दिखिए जो लिकेज हो रहा था यहां से connection pipe से उसको मैं बन कर दिया हूं और अभी फिर से दुबारा इसको open कर रहा हूं वाल को मैं वाल को पूरा open कर दिया हूं और यहां पर पानी भर रहा है लेबल इसका 10 लिटर पे set किया हूं है 10 लिटर भर जाएगा तो यह automatic बंद हो जाएगा और अभी मुझे चिक करना है यह पानी भर रहा है कि नहीं भर रहा है अभी यहाँ पर पानी भर रहा है पानी को पूरा भरने देता हूं मैं भरने के बाद उसके बाद फलस करके दिखाओंगा पानी जो है दोस्तो अभी पूरा भर गया है मैं थोड़ा सा वेट किया हूँ और अब चलिए सबसे पहले यह वाला कवर यहाँ पर लगाएंगे यहाँ पर दिखें दो लॉग दिख रहा है यह वाला तो यह दोनों यहाँ पर फस जाएगा दोस्तो जो यहाँ पर राइट सा है इसको यहाँ पर लगए यह पूरी तरह से और इसको यहाँ यहाँ पर निला वला दोनों बटन डिख रहा है क्यूश कर जाते के डेख झालिए कंडीशन में अभी काम कर रहा है यह वाला यह बी तरह जागा है क्या पुर्छों सबसे पहले के जिए लगा दिया अब ये वाला जो इस तरह से डिके बिल्कुल प्रॉपर ये जो है फिक्स हो गया है अब इसको यह दोनट दिख रहा है इससे इसको टाइट करेंगे और जो यह दोनों बच रहा है तो यह जाएगा फ्लस के लिए यह दिखे यह वाला इस तरह से यहां पर लगेगा इसको डाइबर्स इसको टाइट करेंगे यह दिखे यह टाइट हो रहा है कि दूसरे वाले को भी यहां पे लगाएंगे अधर कि यह देखे पूरा टाइट हो गया है और यह बिल्कुल भी अभी नहीं हिल रहा है अब यह पूरी तरह से टाइट हो गया है और यह जो है दोस्तों यहां से इस इसको लगाएंगे यह फ्लस करने वाला है यहां पर दीखें नीला वाला एक जो है लॉप दिख रहा है यह इसी लॉप के अंदर जाएगा और कोई भी अगर इसको पुष करेगा तो पानी फ्लस होगा यहां पर इसको इस तरह से डालेंगे और यहां पर यह खाचा बना उस हिसाब से इसको लाग करेंगे देखे अभी इतना बाहर आ गया यह लेकिन अभी इसको मैं इतना अंदर लेके इसको सेट करूँगा यह देखे अब यह यह यहां पर लाग हो गया है अब अगर इस पर कोई फ्लस करेगा तो पूरा पानी खाली होगा यहां पर अभी मैं रहने देता हूँ अभी cover plate लगा के देखूंगा मैं दूसरे वाले को भी इसी लेवल पर सेट करेंगे अब देखिए दोस्तों दोनों को मैं एक बराबर सेट किया हूँ और अभी cover plate लगा के देखता हूँ मैं कम जादा तो नहीं करना है इसको चलिए आप इसमें cover plate लगाऊंगा मैं cover plate दोस्तों यह दिखिए बाहर से कुछ इस तरह का दिख रहा है और यहां पर देखिए दो कर सकते हैं अब यह दिखिए यह WC है इसके cover को मैं open किया यह दिखे खोल दिया मैं और चलिए मैं push करके आपको दिखा रहा हूं और यहां पर दिखिए WC में दिखे यहां पर कुछ भी leakage नहीं है पानी का कई बार मैं दिखा हूं अगर यह जो cover plate है पूरी तरह से proper fix ना हो तो यहां से हलका हलका पानी का रिशा होता है लेकिन अभी इस condition में दोस्तों ऐसा नहीं है लेबल मैं इसको set कर दिया हूं proper चलिए एक बार मैं push करके दे देखे और यह वाला जो है दूस्तों यह फुलफलस है इसको अगर कोई दबाएगा तो tank में जितना पानी होगा पूरा खाली होगा यह दिखे इसको मैं दबा दिया देखे कितना तेजी से pressure आ रहा है यहां पर काफी तेजी से pressure आया है यहां पर जितना भी कचड़ा होगा सबसाफ हो जाएगा और यह जो WC है दोस्तों वो rimless वाला है अब देखे यहां पर कुछ भी leakage नहीं है पानी टैंग में भर रहा है और यहां पर पानी गिरना बंद हो गया है अगर लेबल नई सेट करेंगे ठीक तरह से या फिर अगर उसका जो lock होता है दोस्तों nut जो tight करत है अब दोस्तों चलिए मैं आपको यूज करने का तरीका बता देता हूं यहां पर दिखिए दो folding कबर है और यह जो कबर है hydraulic है धिर धिर आराम से गरेगा अगर इसको साफसफाई करना है तो उस condition में यह दोनों कबर को खोल के साफसफाई कर लेंगे उसके बाद अगर किसी को इस तरह से बंद करेंगे देखे यहां पर क्वाइप दिखा रहा हूं यह दीत का दिखिए और आ पर देखा रहा है और यहांप अर यह दिया हूं नेखिए को जब को घुमाएगा तो यहां से पानी फेकेगा यहाँ पर नीचे जट लगा हुआ है यह दिखे यह दिखे पानी फेक रहा है और यह अभी तिर्चा है तो यह जो है खुद को अर्जेश करना होगा अपने आपको फ्रेस होने के लिए अभी दिखे यह सेंटर में हो गया तो जब कोई इसके उपर बैठा हुआ रहेगा तो फ्रेस होने के लिए दाए बाएं आगे पीछे करके वो फ्रेस हो सकते हैं और यहां से यह बंद हो गया और एक बर और फ्रेस दिखा रहा हूँ है यह यह भी मांटीन टेम तो यह फाय्टा होता है तो इसको मैं पुश करता हूं और प्रेशर दिखाता हूं यह दिके पुश कर दिया और यह इसका प्रेशर है तो मेट्रोपोल में प्रेशर कम होता है हलाकि इतना भी कम नहीं होता लेकिन इसका टैंग का हाइट नहीं है इसलिए यहां पर इतना कम प्रेशर आ रहा है दोस्त का परनम्भी का परनम्भी की जानकारी दश्तो आपको मेरे include इस चैनल सोनों टिक पर मिलेगा और इलेक्टिकल की जानकारी दोस्तों मेरे नएच्टेनल फॉल्भीक्त थ्ぁ पर पर भी फालो किजिए दोनों का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिशन में मिलेगा जब लिंक पर किलिक करें तो पेज पर पहुंचेंगे कोस्चन जो भी होगा टाइप करना उसका रिपलाई करूँगा मैं तो दोस्तों इसी के साथ आज की इस वीडियो में बस इतना ही मैं फिर मिलूँगा किसी अगरे वीडियो में नेट अपकी के साथ